हेलो दोस्तों, मैं विजय पटेल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Dabang classes में। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं mp police 2017 की परीक्षा में पूछे गए जीके के और साइंस के महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, मानव अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? पूछा गया आपसे मानव अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, दस दिसंबर को। मानव अधिकार दिवस प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है और इसका आरंभ 10 दिसंबर 1948 से शुरू हुआ था और यह मानव अधिकारों की रक्षा के लिए लोगों को जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक दो, विदिशा किस नदी के तट पर स्थित है? पूछा गया आपसे विदिशा किस नदी के तट पर स्थित है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, बेतवा नदी के तट पर। विदिशा बेतवा नदी के तट पर स्थित है और विदिशा में सांची का स्तूप भी स्थित है और सांची का स्तूप रायसेन जिले के अंतर्गत आता है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तीन, इतिहास के अनुसार किसने ग्वालियर की स्थापना की थी? पूछा गया आपसे इतिहास के अनुसार किसने ग्वालियर की स्थापना की थी, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, सूरज सिंह ने। इतिहास के अनुसार ग्वालियर शहर की स्थापना की थी सूरज सिंह ने। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक चार, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की जीवनी मोदी एक तारे का अतुल्य उदय के लेखक कौन है? पूछा गया आपसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जीवनी मोदी एक तारे का अतुल्य उदय के लेखक कौन है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, तरुण विजय। मोदी एक तारे का अतुल्य उदय के लेखक हैं तरुण विजय। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक पांच, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो इसका राइट उत्तर है गमलेरू। दोस्तों यह बंगलेरू है, तो इसका जो राइट आंसर है वह होगा बंगलेरू। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय स्थित है बंगलेरू में। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक छह, भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? पूछा गया आपसे भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो इसका सही उत्तर है वर्तमान में भारत में कुल आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। वर्तमान में भारत में कुल आठ केंद्र शासित प्रदेश और अट्ठाईस राज्य हैं। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सात, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? पूछा गया आपसे भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, 1935 में। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। और भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई को बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक आठ, किसने ओरछा के चतुर्भुज मंदिर का निर्माण करवाया था? पूछा गया आपसे किसने ओरछा के चतुर्भुज मंदिर का निर्माण करवाया था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, बुंदेला राजपूतों ने। ओरछा के चतुर्भुज मंदिर का निर्माण बुंदेला राजपूत के द्वारा करवाया गया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक नौ, विंध्याचल श्रेणी में ऊंची चोटी है। पूछा गया आपसे कि विंध्याचल श्रेणी में इनमें से कौन सी ऊंची चोटी है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, गुडबिल चोटी। विंध्याचल श्रेणी में ऊंची चोटी गुडबिल चोटी है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक दस, भारतीय सेना का प्रमुख कौन है? पूछा गया आपसे भारतीय सेना का प्रमुख कौन है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वह होगा जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। वर्तमान में भारतीय सेना के प्रमुख है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। जब यह क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों तो उस समय भारतीय सेना के प्रमुख थे जनरल बिपिन रावत, लेकिन इन्होंने इनका जो कार्यकाल है वह समाप्त हो गया है और इनकी जगह ली है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने। तो वर्तमान में भारतीय सेना का प्रमुख है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक ग्यारह, राष्ट्रीय चिन्ह पर निम्न में से कौन से शब्द अंकित है? पूछा गया आपसे कि भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है उस पर निम्न में से कौन से शब्द अंकित है? तो इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन नंबर एक, सत्यमेव जयते। भारत के राष्ट्रीय चिन्ह पर जो शब्द अंकित है वह है सत्यमेव जयते। इसका अर्थ होता है कि सत्य की हमेशा जीत होती है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक बारह, विभाजन परिषद के अध्यक्ष कौन थे? पूछा गया आपसे विभाजन परिषद के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, लॉर्ड माउंटबेटन। जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो उस समय विभाजन परिषद के अध्यक्ष थे लॉर्ड माउंटबेटन और लॉर्ड माउंटबेटन भारत के अंतिम वायसराय और स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल भी थे। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तेरह, सुशासन दिवस भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर आयोजित किया जाता है? पूछा गया आपसे, सुशासन दिवस भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर आयोजित किया जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, अटल बिहारी वाजपेयी। सुशासन दिवस भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के जयंती पर 25 दिसंबर के दिन आयोजित किया जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक चौदह, दिबांग वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? पूछा गया आपसे, दिबांग वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, अरुणाचल प्रदेश में। दिबांग वन्य जीव अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है और अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर और वहां के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक पंद्रह, उन्नीस सौ तिरासी में जिस राष्ट्रीय पार्क को टाइगर रिजर्व घोषित किया गया वह राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? पूछा गया आपसे, उन्नीस सौ तिरासी में जिस राष्ट्रीय पार्क को टाइगर रिजर्व घोषित किया गया वह राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? तो यहाँ आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, पहला है पनपाथा, दूसरा है संजय डुबरी और तीसरा है पेंच और चौथा है कान्हा। तो प्रश्न में था उन्नीस सौ तिरासी में जिस राष्ट्रीय पार्क को टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था वह राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, पेंच राष्ट्रीय पार्क। उन्नीस सौ तिरासी में पेंच राष्ट्रीय पार्क को टाइगर रिजर्व घोषित किया गया और यह मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। यह छिंदवाड़ा, सिवनी और नागपुर जिलों के अंतर्गत आता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सोलह, भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए कितनी न्यूनतम उम्र होनी चाहिए? पूछा गया आपसे कि भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, पैंतीस वर्ष की उम्र होनी चाहिए। भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम उम्र पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सत्रह, पानी के शुद्धिकरण की कौन सी विधि कीटाणुओं को नहीं मारती है? पूछा गया आपसे, पानी के शुद्धिकरण की कौन सी विधि कीटाणुओं को नहीं मारती है? तो पहला ऑप्शन है उबालना, तो यदि हम जल को उबालते हैं तो उसमें जो कीटाणु है वह मर जाएंगे। ऑप्शन नंबर तीन है आसवनीकरण और ऑप्शन नंबर चार है क्लोरीकरण। तो इन सभी में जल के जो कीटाणु हैं वह मर जाएंगे, लेकिन छानने में जल के कीटाणु नहीं मरते हैं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, छानना। पानी के शुद्धिकरण की छानन विधि में कीटाणु नहीं मरते हैं। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 18, वह सर्वाधिक सुविधापूर्ण दूरी जिस पर कोई व्यक्ति सामान्य आंखों से पढ़ सकता है। पूछा गया आपसे वह सर्वाधिक सुविधापूर्ण दूरी जिस पर कोई व्यक्ति सामान्य आंखों से पढ़ सकता है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, 25 सेंटीमीटर। 25 सेंटीमीटर वह सर्वाधिक सुविधापूर्ण दूरी है जिस पर कोई व्यक्ति सामान्य आंखों से पढ़ सकता है। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 19, फलों के रस में मिलाए जाने वाले खमीर में होने वाले अवायवीय श्वसन में शर्करा किस रासायनिक पदार्थ में बदल जाता है? पूछा गया आपसे फलों के रस में मिलाए जाने वाले खमीर में होने वाले अवायवीय श्वसन में शर्करा किस रासायनिक पदार्थ में बदल जाता है? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है साइट्रिक एसिड, दूसरा ऑप्शन है लैक्टिक एसिड, तीसरा ऑप्शन है फॉर्मिक एसिड और चौथा ऑप्शन है एल्कोहल। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, एल्कोहल। फलों के रस में मिलाए जाने वाले खमीर में होने वाले अवायवीय श्वसन में शर्करा एल्कोहल में बदल जाता है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 20, चुंबक का वह गुण जिसका उपयोग नाविकों तथा यात्रियों द्वारा प्राचीन काल से किया जा रहा है। आपसे पूछा गया है, ऑप्शन दिए गए हैं, इनके हिसाब से आपको बताना है कि चुंबक का वह महत्वपूर्ण गुण जिसका उपयोग नाविकों तथा यात्रियों द्वारा प्राचीन काल से किया जा रहा है, तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वह होगा ऑप्शन नंबर तीन, दिशा संबंधी गुण। चुंबक में दिशा संबंधी गुण पाया जाता है जिसका उपयोग नाविकों तथा यात्रियों द्वारा प्राचीन काल से किया जा रहा है। जैसे कि दिशा सूचक के रूप में वर्तमान में चुंबकीय सुई या कंपास बॉक्स का उपयोग किया जाता है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 21, दिवाली के दौरान पटाखे इमारत के बाहर जलाए जाते हैं, उनके जलने के थोड़ी देर बाद हमें ध्वनि सुनाई देती है, ऐसा इसलिए क्योंकि? पूछा गया आपसे कि दिवाली के दौरान पटाखे इमारत के बाहर जलाते हैं, उनके जलने के थोड़ी देर बाद हमें ध्वनि सुनाई देती है, ऐसा इसलिए क्यों? तो इसके जो ऑप्शन है वह देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है ध्वनि तरंग की तीव्रता समान होती है परंतु आवृत्ति भिन्न होती है। दूसरा ऑप्शन है प्रकाश ध्वनि से तेज यात्रा करता है और तीसरा ऑप्शन है हमारे कान ध्वनि सुनने में अधिक समय लेते हैं।
तो आपने देखा होगा दोस्तों कि जैसे यदि पटाखे जलाए जाते हैं तो पहले हमें प्रकाश दिखाई देता है और उसके कुछ समय बाद हमें ध्वनि सुनाई देती है। तो इस किस लिए होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, प्रकाश ध्वनि से तेज यात्रा करता है। जब भी पटाखे जलाए जाते हैं तो प्रकाश पहले दिखाई देता है और ध्वनि बाद में सुनाई देती है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्रकाश ध्वनि से तेज यात्रा करता है। प्रकाश की चाल होती है तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड और ध्वनि की चाल होती है 332 मीटर प्रति सेकंड। तो चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक बाईस, उनकी पहचान कीजिए जो कि पशुधन का भाग नहीं है। पूछा गया आपसे, ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको एक अलग बताना है कि उसकी पहचान कीजिए जो कि पशुधन का भाग नहीं है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, मोर। मोर एक पशुधन का भाग नहीं है और इसके अलावा बतख, मवेशी और मुर्गा इन सभी को पशुपालन में पाला जाता है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तेईस, पशुओं में ना पाए जाने वाले ऊतक का नाम बताइए। पूछा गया आपसे पशुओं में ना पाए जाने वाले ऊतक का नाम बताइए। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, विभज्योतक ऊतक। पशुओं में ना पाए जाने वाले ऊतक का नाम बताना है आपको, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, विभज्योतक ऊतक। यह पेड़ पौधों के शीर्षों पर पाया जाने वाला ऊतक है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, यदि आप लोगों को मेरा यह वीडियो पसंद आ रहा हो तो मेरे वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और दोस्तों यदि आप लोगों को RRB Group D परीक्षा 2018, एनटीपीसी परीक्षा 2016, SSC CHSL परीक्षा 2019, RRB JE परीक्षा 2019 और एसएससी जीडी परीक्षा 2019, mp police 2016 और 17, इन सभी परीक्षाओं के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस के वीडियो देखना है तो आप उन्हें मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 24, हैजा किसके कारण होता है? पूछा गया आपसे हैजा किसके कारण होता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, हैजा जीवाणु के कारण होता है और हैजा गंदे पानी की वजह से होता है। तो यहाँ पूछा गया था आपसे हैजा किसके कारण होता है, तो इसका सही उत्तर है हैजा जीवाणु संक्रमण के कारण होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 25, जब सोडियम क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करता है तो सोडियम क्लोराइड का निर्माण होता है। तो अभिक्रिया में ऊष्मा क्या होती है देखते हैं अपन, ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला विनिमय नहीं होती है, ऑप्शन दो है अभिघटित होती है, ऑप्शन तीन है विकसित होती है और ऑप्शन चार है अवशोषित होती है। तो पूछा गया आपसे जब सोडियम क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करता है तो सोडियम क्लोराइड का निर्माण होता है, तो इस अभिक्रिया में ऊष्मा, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर है, विकसित होती है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 26, चार कक्षित हृदय वाले सरीसृप का नाम लिखें। पूछा गया आपसे कि चार कक्षित हृदय वाले सरीसृप का नाम लिखें, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार मगरमच्छ। मगरमच्छ चार कक्षित हृदय वाला सरीसृप होता है और जो पेट के चल चलने वाले जीव होते हैं वह सरीसृप कहलाते हैं, तो इसे भी आपको याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 27, हृदय, धमनियां तथा शिराएं एक साथ कार्य करते हैं, यह संगठन के किस स्तर का उदाहरण है? पूछा गया आपसे हृदय, धमनियां तथा शिराएं एक साथ कार्य करते हैं, यह संगठन के किस स्तर का उदाहरण है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर दो अंग प्रणाली। हृदय, धमनियां तथा शिराएं एक साथ कार्य करते हैं, यह संगठन के किस स्तर का उदाहरण है? तो इसका सही उत्तर है अंग प्रणाली। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 28, एड्स खालिस्तान के द्वारा संचारित नहीं हो सकता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसके हिसाब से आपसे पूछा गया है कि इनमें से एड्स किसके द्वारा संचारित नहीं हो सकता है। तो पहला ऑप्शन है लैंगिक संपर्क से, दूसरा ऑप्शन है गले लगाना से, और तीसरा ऑप्शन है स्तन आहार से, और चौथा ऑप्शन है रक्ताधान से। तो इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन नंबर दो, एड्स गले लगाने से संचारित नहीं होता है। एड्स एक असंक्रमित रोग है जो छूने से नहीं फैलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 29, सूक्ष्म जीव जो शर्करा के एल्कोहल में परिवर्तन में खमीर कर्मक की तरह कार्य करता है। पूछा गया आपसे कि वह सूक्ष्म जीव कौन सा है जो शर्करा के एल्कोहल में परिवर्तन में खमीर कर्मक की तरह कार्य करता है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर तीन खमीर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों यदि आप लोगों को मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। और यदि आप लोगों को RRB Group D परीक्षा 2018, एनटीपीसी परीक्षा 2016, SSC CHSL परीक्षा 2019, एसएससी जीडी परीक्षा 2019 और mp police परीक्षा 2016 और 2017 इन सभी परीक्षाओं के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के वीडियो देखना है तो आप उन्हें मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को मेरा यह वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you दोस्तों।